सब्सक्राइब कीजिए मेरे रश्मिज ब्लॉग चैनल को और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए बेल आइकन क्लिक कीजिए।
तो गाइज मैं हूँ रश्मि और स्वागत करती हूँ आपका रेशमी व्लॉग यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको बताऊंगी एक बहुत ही मज़ेदार सी स्वीट, आप देख सकते हो। और ये है हमारे लाइटर का कमाल। इससे इतनी प्यारी स्वीट बनती है और बहुत ही देखने में अच्छी लगती है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और साथ में जूसी मिठाई है। तो ये मैंने लिया है पेठा, जिसे हम आगरे का पेठा बनाते हैं ना, वो वाला पेठा है ये। और ये पक्का पेठा आता है। इसको जैसे वो अब सब्जी के लिए आप लेके आते हो मार्केट से, वो कच्चा पेठा होता है और ये पका हुआ पेठा है। तो इस तरह से पका हुआ पेठा बिल्कुल वाइट होता है। तो ये लिया देखिए मैंने लाइटर, जब अपना लाइटर ख़राब हो जाता है ना तो उससे आप ये देखिए ये लाइटर है और ख़राब हो चुका है, तो इसको हम यूज करते हैं काफ़ी चीज़ों में, रेसिपीज बनाने में बहुत ही कामयाब होता है ये। तो मैंने इसको नहीं गिराया, इसके अंदर थोड़ा सा पानी, अंगुली से पानी लगा दिया है अंदर, ताकि पेठा जब इसके अंदर कटिंग हो तो वो आसानी से निकल जाए। तो उसको पानी से थोड़ा सा गीला करके लाइटर को और फिर इस तरह से देखिए आप पेठे की स्लाइस कट कर लेते हैं। एकदम सिंपल है, बहुत ही अच्छी कटिंग होती है, बिल्कुल बराबर शेप में आएंगी और सारी स्वीट आहा हा हा जब आप बनाएंगे ना तो घर में सबके मुंह में पानी आने लगेगा। मेरे घर में भी ऐसा ही हुआ, जब मैं मिठाई बना रही थी तो सबके मुंह में पानी आ रहा, कितनी प्यारी मिठाई बनी है, देखते ही खाने का मन करता है, इतनी अच्छी बनती है। तो देखिए एक एक राउंड में मैंने स्लाइस कट कर लिया है और एक राउंड स्लाइस अभी और कट करेंगे, पर उससे पहले मैं आपको इसकी प्रोसेस बता देती हूँ। इस तरह से पूरे पेठे की स्लाइस के अंदर आपको कान जो फोक होता है उससे होल करना है। जो कांटी होती है सबके घर में इस तरह से मिल जाती है, तो इस तरह से आपको इसके अंदर होल कर देने हैं ताकि इसके अंदर जो हल्का फुल्का कड़वाहट होता है वो निकल जाता है और ये अच्छे से ट्रांसपेरेंट होकर के तैयार होते हैं। तो इस तरह से सारी पेठी के अंदर आपको हल्के हल्के होल करने हैं और होल करने के बाद लगभग ओवरनाइट हमें इसको चूने के पानी में भिगो करके छोड़ना होता है, क्योंकि ये बहुत हार्ड होता है। जब ये एकदम से पक जाता है ना तो बिल्कुल हार्ड हो जाता है और हार्ड होने की वजह से ही इसकी पेठा स्वीट बनती है और वो बिल्कुल एकदम से आप देखते हो वाइट वाइट कितना ट्रांसपेरेंट होकर के तैयार होता है। ये मैंने लिए चूने की ट्यूब, तो आधा लीटर पानी के अंदर थोड़ा सा चूना मिला देंगे और अच्छे से ये घोल तैयार हो गया। तो सारे पेठे को ओवरनाइट के लिए हम इसको रख देंगे भिगो करके चूने के पानी में। होल किए हुए हैं, अब सारे को भिगो करके छोड़ देते हैं। चूने के पानी से इसका बहुत ही बढ़िया जो है ना बॉईल होने में ये बहुत अच्छे हो जाते हैं और पकाने के बाद इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, क्योंकि इनकी जो कड़वाहट होती है वो ख़त्म हो जाती है और ये सॉफ्टनेस हो जाते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे।
पक जाते हैं, नहीं तो ये क्या है कि बॉईल करने पे बहुत सॉफ्ट जल्दी से नहीं होते हैं। तो देखिए ओवरनाइट भिगोने के बाद में आपको क्या करना है, सुबह इनको सारे चूने के पानी से निकालना है और नॉर्मल पानी से तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश करना है, क्योंकि इनके अंदर जो चूना गया हुआ है ना वो सारा निकल जाए। तो इस तरह से नॉर्मल पानी से मैं इसको धो रही हूँ। तो तीन से चार पानी मैंने इसको धो लिया है और अब आप पानी देख रहे हो बिल्कुल साफ़ हो गया है। तो मैंने गैस पे एक पतीला टिकाया है और उसके अंदर लगभग एक लीटर पानी डाल दिया है और फिर डाल दिए मैंने सारे पेठे। अब हमें इसे 20 मिनट तक बॉईल करना है। 20 मिनट तक आपको अच्छे से पकाना है। बीच बीच में आप चाहे तो थोड़ा सा चला सकते हैं, बाकी चलाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही इसके अंदर बॉईल आएंगे ना तो ये इस तरह से उलट पलट होते रहेंगे और आप चाहे तो एक से दो बार स्पून की सहायता से इसको चला दें। 20 मिनट तक पकाने के बाद आप देखेंगे कि ये बिल्कुल से अच्छे से एकदम सॉफ्ट होकर के तैयार हो जाते हैं। तो देखिए 20 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से तैयार हो गए, एकदम से ट्रांसपेरेंट होकर के एकदम बिल्कुल वाइट। और बीकानेर में इसे गंडेरी के नाम से ये फेमस है, बहुत ही अच्छी स्वीट है। शादी पार्टी में इसे बीकानेर से मंगाया जाता है और बहुत फेमस है। अब शुगर सिरप बनाने के लिए मैंने डाल दिया यहाँ पे एक बड़ा बाउल शुगर और शुगर डूब जाए उतना पानी। अब इसके अंदर हम डाल देंगे गंडेरी और पहले शुगर को अच्छी तरह से पिघला लेते हैं, क्योंकि गंडेरी हमारी गर्म है इसलिए ये जो शुगर है जो ऐसे ही मेल्ट हो जाएगी। अभी मैंने इसको गैस पे नहीं टिकाया, थोड़ा सा मैं ऐसे चलाते हुए ऐसे मेल्ट कर लेती हूँ, या आप पहले शुगर को जैसे मेल्ट कर लें उसके बाद में गंडेरी डालें। इसके बाद में आप गैस पे इसको पकने के लिए रख दें। अब मुझे इसे पकाना है लगभग 20 मिनट तक चाशनी में और पकाना है। वैसे ये पकी हुई है पर चाशनी इसको पिलाना है तो पकाना ही है। अब आप चाहते हैं तो इसके अंदर केवड़ा एसेंस डाल सकते हैं। थोड़ा सा केवड़ा एसेंस डालने से गंडेरी स्वीट इतनी बढ़िया होती है कि बस आप मत पूछिए ना। तो केसर के धागे के केवड़ा एसेंस ये बहुत ही ज़रूरी होते हैं। केसर के धागे अगर आपके पास ना हो तो आप कलर भी डाल सकते हो। तो मैं आपको इसको कलरफुल बनाना भी बताऊंगी और वाइट भी बनाना बताऊंगी। तो मैंने थोड़ा सा केवड़ा एसेंस डाल दिया है और अब इसको अच्छे से मिक्स कर दिया और 20 मिनट तक कंटिन्यूसली पकाऊंगी, बीच में चलाते भी रहेंगे हम लोग इस तरह से। अब चाशनी अगर आपको ये ड्राई रखना है, जैसे petha आता है ना मार्केट में, वैसे अगर ड्राई रखना है तो इसके अंदर थोड़ा सा आ, कुछ भी नहीं मिलाना है। और अगर आपको लिक्विड जूसी रखना है इसको, जैसे जूसी मिठाई आती है हमारे गुलाब जामुन, उस तरह से रखना है तो इसके अंदर थोड़ा सा आप नींबू डाल दें, नींबू का एक टुकड़ा डाल दें। इससे क्या है कि शुगर सिरप के अंदर क्रिस्टल नहीं आएंगे और ये सिरप जो है वो गाढ़ा गाढ़ा सिरप रह जाएगा। और अगर आपको सूखी गंडेरी बनानी है, इसको ड्राई करना है, जैसे ड्राई petha मार्केट में आता है वैसे, तो आप इसके अंदर कुछ भी ना मिलाएं, ऐसे ही जो शुगर सिरप को गाढ़ा होने दें। जैसे ही ये गाढ़ा हो जाएगा, जैसे ही आप इसको इसका जो शुगर सिरप स्टेन करेंगे तो ये बिल्कुल से ड्राई गंडेरी हो जाएँगी। सारे सिस्टम मैं आपको दिखाऊँगी। मैंने सब तरह से बनाया है इसको, ड्राई भी बनाया है, जूसी भी बनाया है, कलरफुल भी बनाया है और वर्क के साथ भी बनाया है। तो सारी चीज़ें मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ। वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि कमेंट करना तो बनता ही है। अब आप देख सकते हो एकदम से जो शुगर सिरप है गाढ़ा हो गया है, तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देते हैं। ऊपर आप देख सकते हो शुगर सिरप जो जमना स्टार्ट हो गई है। तो इस टाइम पे आप इसको गंडेरी को निकाल करके और एक एक स्टैंड के ऊपर इस तरह से इसको फैला दें। तो ये सूख करके जो हमारा सूखा पेठा होता है ना, मार्केट में हम पेठा ले, आगरे का पेठा लेकर आते हैं, वैसा पेठा ये तैयार हो जाएगा। उसके बाद में अगर आप इसको, मैंने बता ही दिया कि अगर आप लिक्विड रखना चाहते हो जूसी गंडेरी, तो आप उसको जूस के अंदर थोड़ा सा नींबू डाल दें बॉयल होते समय भी, तो भी जूसी गंडेरी रह जाएगी। ये हो गई है सूखी गंडेरी और वाइट गंडेरी। वाइट गंडेरी हमारी तैयार हो गई है। तो चलिए इस तरह से तैयार होने के बाद आप अगर कलरफुल बनाना चाहते हो तो आपको क्या करना है, हम जो चाशनी बची हुई है कढ़ाई के अंदर, उसी के अंदर आपको क्या करना था, कलर मिला लेना, जो भी कलर आपको पसंद हो वो। तो ये देखिए सारी जो है लगभग बारह घंटे के बाद में ड्राई गंडेरी पेठा तैयार हो गया है। देख सकते हो बिल्कुल से ड्राई है ना। तो ये ड्राई तो बन चुका है। अब मैं आपको जूसी भी दिखा रही हूँ। ये देखिए वैसे अंदर से ये जूसी है, बस ऊपर से ड्राई हो गया क्योंकि हमने इसकी चाशनी को स्टेन कर दिया था। अंदर से वो वैसे ही जूसी है, मीठी है, ऊपर से ड्राई है। अब ये देखिए ये जो ऑरेंज कलर वाली है ना, इसको भी निकाल लेते हैं। पर इसको मैं निकालने के बाद एक मिनट के बाद ही वापस से जूस के अंदर डाल दूंगी या फिर इसको बाउल में निकाल लूँगी, तो ये जूस ही रह जाएगी। इस तरह से जूस के अंदर भी आप इसको रखे रह सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। केसर के धागे डाले हुए हैं, बहुत ही अच्छा प्यारा कलर आया। ये है जूसी गंडेरी, ठीक है। अब ये होंगी कलरफुल, आप देख सकते हो। इस पर मैंने ये थोड़ी सी चाशनी में रेड कलर मिला दिया था, तो ये रेड गंडेरी हो चुकी है। और उसके बाद में ग्रीन कलर मिला करके आप ग्रीन तैयार कर लें। केसरिया हमने तैयार किया है, वाइट हमने तैयार की हुई है। तो इस तरह से कलरफुल गंडेरी बनाई जा सकती है। अब इस पर आप वर्क से इसको गार्निशिंग भी कर सकते हैं, हल्का हल्का वर्क लगा करके। तो आप देख सकते हो कितनी प्यारी स्वीट आज मैंने आपके साथ शेयर किया वीडियो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके ज़रूर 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 बताना। Thank you.